तो अभी टाइम हुआ है सुबह के नौ तो आज सबसे पहले जो काम करना हुई है कि आज हमें जाना है बाजार और कुछ सामान लाना है आज में एक और काम है कि आज में बैंक जाके आना है कि कुछ काम है वहापे और और जा चुका है और आज शुबह-शुबह थोड़ा वारिस का मौसन था इसलिए मेरे पापत जी हैं वो घर पर हैं तो मैं एक बार नीचे लेके चलता हूँ नीचे हो तो चली एक बार तो गाईज अभी माग आए हूँ उपर से नीचे यहां से आया हूँ नीचे और मैं एक बार आपको जो नीचे जो घर है वो आपको एक बार दिखा देता हूँ यहां पर यह दर्वाजा है और एक बार बैक कैमरे से भी ख और यह उपर यह जो कबाड है इसको रखने के लिए जगाम ना रखी है अब यहां से हम यह देखिए यह अंदर का रूम है दिखा दिता हूं आपको देखिए यह कपड़े रटेंगे हैं और यह बैड है वासिंग मसीन आपको दिखी रहे होगे पर इस रेल लेड़ी और यह पंखा लगा तो यह है अंदर का गम्रा बाकी यह मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूं क्योंकि मैं कहीं पर मतलब घर के अं हूं तो आपको आपने ज्यान से देख लिया हुगा तो देखिए गाई जभी एलेक्स आ गया है इसके बाल काट दी है तो टकला कर दिया है यह देख सकते हैं जीप काट दिया लिए तो अगर भी मोसम है वो थोड़ा अच्छा हो चुका है तो अभी मैं आ लेता हूं नहीं तो फिर से क्या अपता दूप निकल जाए और फिर दूप में जाना पड़े तो अभी फिंशन देम होसम में कलते हैं अभी मैं ना लेता हूं और फिर मिलता हूं आपसे तो गाइज अभी रेडी हो गए है और ये बैग ले लिया है तो चलिए भी चलते हैं बिना किसी दे रही गे गाइज पहले हम आये थे बैंक में और बैंक में जो काम है वो अभी नहीं हो पाया तो अभी अभी जा रहे हैं हम सामान लेने के लिए फिर कभी आएंगे बैंक में गाइज अब मोल में आ गए हैं और अभी सामान ले लेते हैं जो जो चाहिए था ये पहले बेसन ले लिया है और ये पावेल ने दो हुरूटी ले लिए है और देखते हैं क्या समान लेना है ये एक कॉल्ड डिंक देख सकते हैं याँ आपर अब ही ले रहे हैं दाल एक टाइप के ले नहीं दाल क्योंकि तो यह पावेल इसको मेजर कर रहा है यह ले लिया केक और मैगी भी ले ली थी गाईज ज्यादा समान नहीं लेना था और यह थोड़ा बहुत समान लेके इनके पैसे देगे अभी चलेंगी सिदा गर पे गाईज अब मा गया हूं वहाँ पे जहां मिलते हैं गाउं के लिए साधन और यहां से साधन मिलते ही हम सिधा चल पड़ेंगे गर की तरफ देखते हैं कब मिलते हैं और फीद चलते हैं तो गाइज हमें वहां से मल गई थी स्कूटी और स्कूटी पे बैठके हम आ गए यहां पर घर पे और बारिस का मुस्तों हो चुका है गाइज अभी हम आए हैं एविनिंग वाक पे और यह देख सकते हैं हमारे गाहों का तालाब इसमें मैंस बहसा आपको दिख रही होगी अब हम गुमने के लिए थे और हमारे साथ प्रीन्स आ गया था और यह प्यानों पर जो दुनग जारा है वो आपको बताने है कि वो किस गाने की है तो एक बार बजा के दिखा गये या आपको बजाओ एक बढ़ कि अपके तो आपने यह साउंड है जो सुन ली होगी और अभी आपको कॉमेंट में बताना कि किस गाने की मतलब इंस्ट्रूमेंटल तो देखते हैं कौन पहचान पाता है जल्दी जल्दी कॉमेंट करो इस वीडियो के नीचे अगया जोड़ा जोड़ार बारिस का मौसुम हो गया है और अपी ठंडी ठंडी आवी चलने लगी है तो बारिस पाएगी और हम मॉबाइल के लिए कवर में लाए तो मॉबाइल भीग सकता है इसलिए जल्दी जल्दी चलते हैं आपको इस वीडियो में मज़ाओंगे तो इस वीडियो करते हैं यही बैंड और मिलते हैं इसकी आने वाले वीडियो में तब तक के लिए कर्एका करेगा था है लिए कर्सेर है करession excess मई था-था